जय हिंद फ्रेंड्स, और आप सबका आज के Pre-Mix में बहुत ज्यादा स्वागत है। पाँच सवाल और दस मार्क्स की गेम को कंटिन्यू करेंगे। दोस्तों बहुत जल्दी से Pre-Mix को यहां पे हम कवर करने की कोशिश करेंगे। सवाल को देखते रहें, वही एक्सरसाइज रहेगी। सवाल को देखें, पॉज करें, क्या सही आंसर लग रहा है वो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करते रहें। And at the end of the exercise मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि ईमानदारी से आप जरूर बताइएगा कि दस में से कितने आपके सही मार्क्स बने हैं along with the negative marking. Sea of Azov के अराउंड कौन सी कंट्रीज बॉर्डर करती हैं? चार कंट्रीज का नाम यहां पे दिया गया है, करेक्ट आंसर आपको ढूंढना है। बताइए, फटाफट बताइए क्या सही लग रहा है। तो दोस्तों सही जवाब है ऑफकोर्स रशिया एंड यूक्रेन, यानी कि ऑप्शन सी यहां पे सही बनता है। सी ऑफ अजोव के बारे रिपीटेडली पूरा साल हम पढ़ते आ रहे हैं। Places in news, places in news, water body, straits, ये सब हमको प्रीलिम्स के लिए बहुत जरूरी है याद रखना। और ये सभी ऐसे टॉपिक्स हमने बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिवली आईआर के क्रैश कोर्स में डिस्कस करे हैं। यहां पे देखते हैं सी ऑफ अजोव, ये है सी ऑफ अजोव, ये है Baltic Sea, sorry Black Sea. Black Sea और सी ऑफ अजोव को ये कर्च स्ट्रेट जो है, कर्च ब्रिज जो है कनेक्ट करता है। तो Sea of Azov is bounded by Russia on the east and towards the north west and south west by Ukraine. और सी ऑफ अजोव जैसे कि आप जानते हैं यहां पे क्रिमियन पेनिनसुला है, क्रिमियन पेनिनसुला जो कि रशिया ने दो हज़ार चौदह में अनेक्स किया था। Then you must know the Kerch Strait, this is your Kerch Strait जो कि कनेक्ट करता है सी ऑफ अजोव और ब्लैक सी को। कर्च स्ट्रेट के ऊपर यूक्रेन ने फायर किया था। कर्च स्ट्रेट एक बहुत क्रिटिकल स्ट्रेट है, ब्रिज है जो कि रशिया के द्वारा बनाया गया था, जो कि कनेक्टिविटी रशिया को देता है, डायरेक्ट कनेक्टिविटी रशिया को देता है over the annexed area of Crimea. अगला सवाल यूएन पीस कीपिंग मिशंस के बारे यहां पे पूछा जा रहा है। तीन स्टेटमेंट्स हमारे सामने हैं, आपने करेक्ट आंसर बताना है। तीन स्टेटमेंट्स को नजर मारिए, यहां पे क्वेश्चन को पॉज कर सकते हैं। ब्लू हेलमेट्स के बारे पहली स्टेटमेंट में पूछा जा रहा है, दूसरी स्टेटमेंट में बताया जा रहा है कि अभी सत्तर हजार से ज्यादा मिलिट्री पर्सोनल ब्लू हेलमेट्स में एनलिस्टेड हैं, और क्या भारत हाईएस्ट कंट्रीब्यूटर है of military personnel towards the UN peace keeping mission. UN peace keeping missions के बारे रिपीटेडली हम न्यूज में पढ़ते रहते हैं। सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन वन एंड टू, यानी कि ए जो है यहां पे वन एंड टू वो करेक्ट बनता है। इंडिया हाईएस्ट कंट्रीब्यूटर नहीं है, surprisingly Bangladesh has become the highest contributor towards the UN peacekeeping missions, followed by Nepal and then at number three is India. ये जो आंकड़े, ये जो फिगर्स हमारे सामने हैं, ये लेटेस्ट है एज ऑफ अट्ठाईस फरवरी 2023। ये मैंने यूएन की वेबसाइट से ही डेटा लिया है। ब्लू हेलमेट्स के बारे जो स्टेटमेंट मेंशन थी वो बिल्कुल सही है। सत्तर हजार से ज्यादा military personnel as of now blue helmets enlisted है, और ब्लू हेलमेट्स वो मिलिट्री पर्सोनल हैं यूएन के जो कि सबसे पहले प्रायोरिटी ऑफ कोर्स अपनी कंट्री को देंगे, अपनी कंट्री की आर्मी के अंडर काम करते हैं, एंड सेकंड प्रायोरिटी उनकी होती है to work under the UN command. Blue helmets नाम आता है because of the iconic blue helmets जो वो पहनते हैं।
देन थर्ड क्वेश्चन, तो ये थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे गलती से 2015 लिखा गया है, ये ये पीवाईक्यू नहीं है, ये न्यू क्वेश्चन है, फ्रेश क्वेश्चन है। यहाँ पे हम एथनिसिटीज की बात करेंगे और साथ में क्या ये जो एथनिक ग्रुप्स हैं क्या ये इन देशों में पाए जाते हैं। जैदीज, कराकलपक और कुर्द्स, ये तीनों एथनिसिटीज की बात करी गई है। क्या इनका जो यहाँ पे मैंने कंट्रीज का नाम मेंशन किया है, क्या ये पेयर करेक्टली मैच्ड है कि नहीं है? चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, क्या सही आपको जवाब लग रहा है? पॉज करें, देखें क्या सही लग रहा है। The correct answer is of course one and three, यानी कि जैदीज एंड कुर्द्स। अब जैदीज की हम बात करें, कराकलपक बाय द वे ये तुर्कमेनिस्तान में नहीं बट उज्बेकिस्तान में ये पाए जाते हैं। अब हूतीज के बारे आपने सुना होगा, हूतीज जो कि एक मिलिटेंट एक ग्रुप है यमन में। यमन में आप जानते होंगे कि 2015 से यानी कि लगभग आठ साल हो चुके हैं एक सिविल वॉर चल रहा है। तो यमन की सरकार को सऊदी अरेबिया की बैकिंग है और हूथीज को ईरान की बैकिंग है। नाउ अभी क्योंकि recently in the recent month Iran और सऊदी अरेबिया के बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशंस रिस्टोर करे गए हैं, तो उम्मीद है कि जो सिविल वॉर है यमन में वो भी थोड़ा सा शायद यहाँ पे हम पीस बाय कर पाएंगे, सिविल वॉर की सिचुएशन बेटर होगी। हूतीज जो हैं, जो कि एक शिया बैक्ड ग्रुप है, they belong to a large clan to the Zaidi Shia sect. तो जैदीज जो है ये 35% ऑफ यमन की आबादी को बनाते हैं। तो ये बात आपको पता हो कि जैदीज जो एथनिसिटी है that belongs to Yemen, right. Yemen की राजधानी साना जैसे आप जानते हैं। Now much of the north and north western part of Yemen is under the control of Houthis. Then हम कराकलपकस्तान की बात करते हैं। कराकलपकस्तान उज्बेकिस्तान में है, double landlocked country Uzbekistan. Karakalpakstan Turkmenistan में नहीं है। कराकलपकस्तान एक ऑटोनोमस रीजन है विद इन उज्बेकिस्तान, जो कि रिसेंटली यानी कि आज से साल पहले की बात है, ये न्यूज में था, ये हमने अपने क्रैश कोर्स में भी कवर किया है बाय द वे. कराकलपकस्तान का नाम आता है ऑफ कोर्स कराकलपक लोगों से, ये एक एथनिक माइनॉरिटी ग्रुप है विद इन उज्बेकिस्तान। नाउ ये अब ऑटोनोमस रीजन तो है, पर ये अपने देश की आज़ादी मांग रहे हैं, ये अपने रीजन की आज़ादी मांग रहे हैं, ये एक इंडिपेंडेंट कंट्री बनना चाहते हैं। अपेरेंटली इस रीजन में सिवियर इकोनॉमिक और फूड क्राइसिस देखने को मिल रहा है, बिकॉज यहाँ पे कराकलपक कराकलपकस्तान के सामने आप देख सकते हैं अरल सी पड़ती है और अरल सी सूख चुकी है। बिकॉज जो बिकॉज आप जैसे जानते हैं उज्बेकिस्तान पहले सोवियत ऑक्यूपेशन के अंडर था, तो 1960s 70s में सोवियत यूनियन ने अरल सी का पानी डाइवर्ट करना शुरू किया कनाल्स बनाने के लिए, ताकि ये जो रेगिस्तान एरिया है कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, यहाँ पे एग्रीकल्चर फ्लरिश कर सके। आज हालात ये है कि अरल सी का पानी सूख चुका है और कराकलपकस्तान के जो लोग हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि यहाँ पे पीने को पानी नहीं है, हमारी कैटल के लिए पानी नहीं है, एग्रीकल्चर के लिए पानी नहीं है, हमारे पास नौकरियां नहीं है, हम आज़ाद होना चाहते हैं। कराकलपक लोग, तो यहाँ पे जो ब्लैक हैट आप देख रहे हैं तो ये इनकी परंपरा है, ये ब्लैक हैट पहनते हैं। और जहां तक कुर्द्स की बात आती है तो कुर्दिश जो कुर्दिश लोग हैं वो इस रीजन में पाए जाते हैं, यानी कि the countries of Turkey, Syria, Iraq, Iran, Armenia, यहां पे कुर्द्स पाए जाते हैं। प्राइमरीली इनकी जो पॉपुलेशन है तुर्की में ज्यादा डोमिनेंट है और फ्रॉम अ लॉन्ग टाइम जो कुर्द लोग हैं, कुर्द्स लोग, they are demanding a separate Kurdistan from themselves.
ओके, अगला सवाल, चौथा सवाल, पोलिसेरियो फ्रंट की यहां पे बात हो रही है। तो Polisario Front is often in news. यहां पे आपके सामने चार ऑप्शन है, क्या आपको सही ऑप्शन लग रहा है? प्लीज यहां पे पॉज करके क्वेश्चन को नजर मारें। मैं स्टेटमेंट्स को रिपीट नहीं करूंगा। I want to make this premix session fast because आपके प्री, आपके जो प्रीलिम्स हैं वो भी बहुत पास में हैं। हर एक स्टेटमेंट को पढ़ेंगे तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा। स्टेटमेंट को पढ़ने के लिए वीडियो को अभी पॉज करें। तो देखिए यहां पे सही आंसर बनता है सी। पोलिसेरियो फ्रंट जो है ये पॉलिटिकल मिलिट्री ग्रुप है जिसकी स्थापना 1973 में वेस्टर्न सहारा, जो कि एक देश है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, वहां पे करी गई थी। नाउ अब आपको ये बात पता हो, वेस्टर्न सहारा जो है किसी जमाने में स्पेनिश कॉलोनी थी। 1975 में स्पेन यहां से चले जाता है, यानी कि स्पेन यानी कि वेस्टर्न सहारा इंडिपेंडेंट हो जाता है फ्रॉम स्पेनिश रूल। अब वेस्टर्न सहारा की नेबरिंग कंट्रीज को हम देखें तो यहां पे मोरक्को आता है, यहां पे मॉरिटेनिया आता है। नाउ अब जब से वेस्टर्न सहारा, यहाँ पे इसके बारे में डिटेल्स दी गई हैं। अब आपको ये भी पता हो कि यहाँ पे जो नोमैडिक ट्राइब पाई जाती है वेस्टर्न सहारन रीजन में, that is by the name of Sahrawi tribe. Now अब हुआ क्या कि जब स्पेन ने यहाँ पे यहाँ से वकेट किया, जब ये कॉलोनी इंडिपेंडेंट होती है ना, उस वक्त ये दोनों देश यानी कि मॉरिटेनिया और मोरक्को अपना क्लेम वेस्टर्न सहारन रीजन पे बढ़ाने की बात करते हैं। मोरक्को के जो राजा थे उस वक्त कहते थे कि किसी जमाने में मोरक्कन किंगडम के अंडर वेस्टर्न सहारा रीजन आता था। नाउ इसके चलते वेस्टर्न सहारन रीजन में काफी एक सिचुएशन जो है काफी होस्टाइल होती है, इंसर्जेंसी सिचुएशन यहाँ पे होती है, सहारावी इंसर्जेंसी यहाँ पे 1970s में होती है। Sahrawi is again denoted by the name of the tribe which is in this region. तो ये इंसर्जेंसी को बढ़ावा मिलता है by a political military group by the name of Polisario Front. इसकी स्थापना 1973 में, जैसे आपने स्टेटमेंट में पढ़ा होगा, करी गई थी with the help of Libya and Algeria. तो यहां पे इस पॉलिटिकल और मिलिट्री फ्रंट की जो स्थापना की गई थी वो इसके कारण करी गई थी कि वेस्टर्न सहारा कंट्री के लोग तय कर सकें कि वो किसके अंडर होना चाहते हैं, क्या वो आजाद होना चाहते हैं, क्या वो मॉरिटेनिया के अंडर आना चाहते हैं या वो मोरक्को के रूल के अंडर आना चाहते हैं। देन आखिरी सवाल, भारत की मैरीटाइम एक्सरसाइजेस के बारे पूछा जा रहा है, लेकिन यहां पे यह पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन से इनकरेक्टली मैच्ड हैं। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें, इनकरेक्टली मैच पूछा गया है, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। पॉज करें, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें और सही आंसर यहां से आप निकालें। देखिए इसका सही आंसर जो है यानी कि इंडोनेशिया, ज़ैर अल बहर, ये इनकरेक्टली मैच्ड है। आपको यहां पे बता दूं, Thailand, yes that is very correct, India Thailand coordinated patrol यानी कि कोरपैट, ये बिल्कुल करेक्टली मेंशन था। यूके के साथ जो मैरीटाइम एक्सरसाइज होती है उसका नाम है कॉन्कन शक्ति। इंडोनेशिया के साथ जो मैरीटाइम एक्सरसाइज होती है यानी कि between the navy of Indonesia and the navy of India, that is Samudra Shakti. Singapore के साथ इज सिम्बेक्स, कतर के साथ इज जैर अल बहर और जापान के साथ आती है मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज जिमेक्स।
चलिए सो दोस्तों ये पांच सवाल थे, क्विकली हमने डिस्कस करे, क्या सही स्कोर बना है ईमानदारी के साथ अपने कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और दोस्तों ऐसे और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रैपिड रिवीजन कोर्स में भी डिस्कस किए जाएंगे। तो ये जो आप Pre-Mix में या फ्यू मिनट्स में हमारे वीडियोस देखते हैं, this is just 4 to 5% of the content जो कि हम यहाँ पे यूट्यूब पे शेयर करते हैं, बट और कॉम्प्रहेंसिव तरीके में, और कॉम्प्रहेंसिव तरीके से हम अपने Paid Courses में ये कंटेंट को बखूबी से डिस्कस करते हैं। यदि दोस्तों आप रैपिड रिवीजन कोर्स का हिस्सा बनना चाहते हैं, 1500 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हर एक सब्जेक्ट के, यानी कि 200-200 टॉपिक्स, आईआर हो, साइंस हो, एनवायरमेंट, इकोनॉमी, पॉलिटी, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, हिस्ट्री, उन सब के 200-200 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स 50 घंटे में कराए जा रहे हैं। दोस्तों बहुत सारे बच्चे इस कोर्स का हिस्सा बन चुके हैं। आज लास्ट डेट है, अगर आपने 20% कूपन कोड अवेल करना है प्रीलिम्स 2023 का, इस कोर्स की कीमत 4000 है, लेकिन आज लास्ट डेट है। अगर आप इस 20% ऑफ कोड को अवेल करते हैं तो ये कोर्स आपको 3200 रुपए का पड़ेगा। यदि आप पूरा का पूरा क्रैश कोर्स नहीं चाहते हैं, पूरा का पूरा रैपिड रिवीजन कोर्स नहीं चाहते हैं, आपको लगता है कोई इंडिविजुअल सब्जेक्ट का आप कोर्स चाहते हैं, फॉर एग्जाम्पल आईआर की मैं बात करूं तो जैसे मैं आईआर पढ़ाता हूं, यदि आपको आईआर अच्छा लगता है मेरा पढ़ाया, तो आप आईआर का इंडिविजुअल रैपिड रिवीजन कोर्स भी यहां पे ले सकते हैं। और आईआर को मैं हमेशा डार्क हॉर्स कहता हूं, क्योंकि इसमें से जो सवाल आएंगे वो आपकी कट ऑफ तय करेंगे और वो आपके स्कोर को मैक्सिमाइज भी कर सकते हैं। कट ऑफ, आप जो कट ऑफ मार्जिन से रह जाते हैं, कट ऑफ के लिए जो डिसाइडिंग फैक्टर के क्वेश्चंस बनते हैं, हमेशा वो आईआर में से रहते हैं, क्योंकि आईआर में हेवीली करंट अफेयर्स आते हैं। तो यदि दोस्तों आप इंडिविजुअल कोर्स आईआर का लेना चाहते हैं, तुरंत कॉल करें हमारे टोल फ्री नंबर पे, और ये आईआर का इंडिविजुअल कोर्स आपको 800 रुपए का पड़ेगा आफ्टर 20% डिस्काउंट। तो ये मौका ना गंवाएं, आज लास्ट डे है। चलिए मैं आपसे विदा लेता हूं, मिलते हैं हम बहुत जल्द अपने अगले वीडियोस में। थैंक यू सो मच, जय हिंद।